श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, माता पार्वती शैलराज हेमांचल की पुत्री हैं और माता पार्वती की माँ का नाम मैनावती है। माता पार्वती जब विवाह के योग्य हुई तो हेमांचल को उनके विवाह की चिंता सताने लगी। तब अनुकूल अवसर जानकर माता पार्वती ने एक समय अपने मन की बात अपने माता पिता से कही कि हे पिता एवं माता जी, मैं पति के रूप में भगवान शंकर जी को चाहती हूँ और मैं उनका ही वरण करूँगी, उनके साथ में ही विवाह करूँगी। उनको प्रसन्न करने के लिए मैं वन में जाकर के तपस्या भी करूँगी। जैसे ही पुत्री ने तपस्या की बात कही, वैसे ही हेमांचल के मुख से उ माँ ये दो शब्द निकले। ये एक आह भरे शब्द थे। उन्होंने बड़े आह भर करके और ये शब्द कहे, उ माँ। तब माता पार्वती वन में तपस्या करने के लिए चली गई और उसी समय एक आकाशवाणी हुई कि हे गिरिराज हेमांचल सुनो, तुमने उ और माँ ये दो शब्दों का प्रयोग, यानी उ माँ, इन दो शब्दों का प्रयोग करके और पार्वती को तपस्या करने से रोका। इसीलिए आज से पार्वती का एक नाम उमा भी होगा। बंधुओं, यह जानकारी आपको कैसे लगी नीचे कमेंट्स बॉक्स में अवश्य लिखें। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।